हेलो एवरीवन, सो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं whole year weekly strategy of Nifty. Well, बहुत सारे ट्रेडर्स ना कंफ्यूज रहते हैं कि पूरे साल वो कौन सी वीकली स्ट्रेटजी डिप्लॉय करें, बिकॉज ऐसा बोला जाता है कि जब भी इंडिया वीक्स कम रहती है आपको वहां पे कैलेंडर स्प्रेड डालना चाहिए, जब भी इंडिया वीक्स ज्यादा रहती है आपको वहां पे आयरन फ्लाई डालना चाहिए। एंड उसके बाद फिर उनकी भी बहुत सारी एडजस्टमेंट्स, तो बहुत सारे ट्रेडर उसमें डर जाते हैं एंड वो उसको डिप्लॉय नहीं कर पाते। एंड उन सभी ट्रेडर्स के लिए मैं एकमात्र ये सोल्यूशन लेके आया हूं जहां पे आपको पूरे साल यही सेम स्ट्रेटजी चलानी है रिपीटेड साइकिल पे। आपको और कोई भी स्ट्रेटजी की तरफ भागना नहीं है, बस यही सेम स्ट्रेटजी आपको हर हफ्ते यहाँ पे पूरे साल चलानी है। इंडिया विक्स कितनी भी हो, मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सो ये स्ट्रेटजी है reverse iron fly plus iron fly. तो यही सेम स्ट्रेटजी की मैंने बैंक निफ्टी की ऑलरेडी वीडियो डाल दी है, अगर आपने वो नहीं देखी है पहले आप जाके वो भी देख सकते हैं। उस वीडियो में मुझे बहुत ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आया था एंड उसी में काफी सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट थी कि निफ्टी की भी यही सेम स्ट्रेटजी बनाई जाए, बिकॉज बहुत सारे ट्रेडर्स हैं जो बैंक निफ्टी में ट्रेड करने में कंफर्टेबल नहीं रहते and they are more comfortable to trade in Nifty. So इसलिए ये सेम स्ट्रेटजी निफ्टी का हम डिस्कस कर रहे हैं। अब ये पूरी वीडियो कैसे रहने वाली है, वेल, मैं यहाँ पे निफ्टी का सबसे पहले आपको रूल्स बता दूंगा कि कब आपको रिवर्स आयरन फ्लाई डालनी है, कब आपको आयरन फ्लाई डालनी है एंड ये होती क्या है, बिकॉज जो भी नए ट्रेडर है जिनको मालूम ही नहीं है क्या होता है, आपको डरने की बात नहीं है, मैं आपको पूरा समझाऊंगा। उसके बाद मैं आपको लाइव भी डिप्लॉय करके दिखाऊंगा एंड उसके बाद इसी वीडियो में मैं आपको दो अलग-अलग एग्जांपल्स दिखाऊंगा, एक प्रॉफिट का एक लॉस का। और सिर्फ इतना ही नहीं है, हम इसको फिर लाइव बैक टेस्ट भी करेंगे पूरा 2024। अभी मई का मंथ चल रहा है, सो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, पूरे पांच महीने का मैं आपको लाइव बैक टेस्ट भी करके दिखाऊंगा, जहां पे हम कोई भी हफ्ता स्किप नहीं करने वाले। सो अब देख लेते हैं ये स्ट्रेटजी के सबसे पहले रूल्स क्या हैं। दो अलग-अलग सिचुएशंस हम देख रहे हैं कि आपको कब रिवर्स आयरन फ्लाई डालनी है एंड कब आपको आयरन फ्लाई डालनी है। तो रिवर्स आयरन फ्लाई आपको डालनी है जब भी ब्रेक इवन रेंज 1.4% से कम है। ये मैं आपको लाइव डिप्लॉय करके भी दिखाऊंगा, तो आपको यहाँ पे कोई भी डाउट नहीं रहेगा। अब रिवर्स आयरन फ्लाई होती क्या है, मैं सबसे पहले ये बता देता हूं। आपको एट द मनी का call and put option buy करना है टू लॉट्स। सो यहाँ पे एग्जैक्टली जिस भी लेवल पे मार्केट चल रही है उस लेवल का स्ट्राइक प्राइस का कॉल एंड पुट ऑप्शन आपको दो दो लॉट बाय करने हैं और उसके बाद आपको तीन स्ट्राइक प्राइस दूर जाके कॉल एंड पुट ऑप्शन आपको सेल करना है एक एक लॉट। अब तीन स्ट्राइक प्राइस दूर का मतलब हो गया 150 पॉइंट्स दूर। तो जिस भी स्ट्राइक प्राइस का आपने call and put option buy किया है उससे डेढ़ सौ डेढ़ सौ पॉइंट दूर जाके आपको यहाँ पे call and put option sell करना है निफ्टी में। एंट्री टाइम यहाँ पे रहने वाला है एग्जैक्टली 3:15 पीएम थर्सडे को। सो आप ये स्ट्रेटजी, अब मान लो आज थर्सडे है तो आप आज 3:15 पीएम पर ये स्ट्रेटजी डिप्लॉय करेंगे for the next Thursday, because ये वीकली स्ट्रेटजी रहने वाली है।
एग्जिट टाइम इसका रहेगा नेक्स्ट थर्सडे। तो जैसे मैं बता ही रहा था, आज आपने स्ट्रेटजी डिप्लॉय की है for the next Thursday. Target आपका ओपन है एग्जैक्टली 3:15 पे, जो अगली एक्सपायरी है उसी समय आप अपनी ट्रेड यहाँ पे क्लोज करेंगे। आपको प्रॉफिट हो रहा हो, लॉस हो रहा हो, इट डजेंट रियली मैटर, अगले थर्सडे पे ही आप 3:15 पे अपनी ट्रेड क्लोज करेंगे, जिसमें मार्जिन आपका रिक्वायर्ड है fifty thousand rupees, that's it. Well आपका मार्जिन थर्टी थाउजेंड से कम ही लगने वाला है, लेकिन बीस हजार रुपए मैंने ड्रॉडाउन वगैरह के लिए भी इसमें इंक्लूड किया है पर लॉट, तो ओवरऑल आपको पचास हजार रुपए लगने वाले हैं, दैट्स इट. ये पूरे रूल्स थे रिवर्स आयरन फ्लाई के। अब हम देख लेते हैं आयरन फ्लाई के रूल्स क्या रहने वाले हैं। आपको ये डिप्लॉय करनी है जब भी मार्केट की रेंज 1.4 परसेंटेज से ज्यादा है ऑन ईच साइड। ये 1.4 परसेंटेज की रेंज क्या है, हो सकता है शायद कुछ ट्रेडर कंफ्यूज हो रहे हो, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, मैं अभी आपको लाइव डिप्लॉय करके दिखाऊंगा, आपको फुल क्लियर हो जाएगा। सो अब आयरन फ्लाई होती क्या है, एट द मनी का आपको call and put option sell करना है। जिस भी लेवल पे मार्केट चल रही है उसी स्ट्राइक प्राइस का एट द मनी का आपको call and put option sell करना है एक एक लॉट। उसके बाद जो भी उसके ब्रेक इवन रेंज होते हैं उसको आपको बाय करना है एक एक लॉट। तो ये भी अभी मैं आपको बना के दिखाई दूंगा। एंट्री टाइम इसकी वापस से एग्जैक्टली 3:15 पीएम रहने वाली है थर्सडे को, and exit time again 3:15 of the next Thursday. So entry exit criteria जो है वो सेम रहने वाला है reverse iron fly and iron fly का। बस जो डिप्लॉय आपको करना है, रिवर्स आयरन फ्लाई की थोड़ी सी अलग स्ट्रेटजी है, आयरन फ्लाई की थोड़ी सी अलग है, जिसमें टारगेट आपका वापस ओपन रहने वाला है एंड अगली एक्सपायरी पे 3:15 पे ही आप अपनी ट्रेड क्लोज करेंगे। मार्जिन रिक्वायरमेंट इसमें भी आपका पचास हजार ही लगने वाला है पर लॉट। अब मैं आपको दो अलग अलग सिचुएशंस दिखा देता हूं, एक प्रॉफिट का एक लॉस का, ताकि फुल आपको क्लियर हो जाएगा कि रिवर्स आयरन फ्लाई क्या होती है, आयरन फ्लाई क्या होती है, दोनों को डिप्लॉय कैसे किया जाता है, एंड ये जो ब्रेक इवन रेंज मैं बता रहा हूं ना 1.4 के नीचे एंड 1.4 परसेंटेज के ऊपर, वो भी अभी मैं आपको समझा देता हूं। तो मैं आ गया हूं Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइज अगर अभी तक आपने लॉग इन नहीं किया है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही लिंक है, फटाफट जाके उसमें लॉग इन कर लीजिए। इसके सिमुलेटर सेक्शन में चलते हैं। गाइज ये जो दो एग्जांपल मैं आपको बताने वाला हूँ ये मैंने खुद हैंड पिक किए हैं ताकि वो बेस्ट एग्जांपल हो, ताकि आप दोनों ही सिचुएशन समझ सके। लेकिन जो इसकी अगली पार्ट आएगी पार्ट टू, उसमें हम जनवरी से लेकर मई तक हर हफ्ते को यहाँ पे लाइव बैक टेस्ट करेंगे एंड उसमें कोई भी हफ्ता हम स्किप नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो हम एक्सपायरी लेने वाले हैं वो एटीन्थ ऑफ अप्रैल की है and deployment date tenth of April का हम लेंगे। अब इसमें आपको डाउट हो सकता है बिकॉज मैंने एंट्री क्राइटेरिया में तो बताया था कि आपको थर्सडे को ट्रेड लेनी है। वेल यस, थर्सडे को ट्रेड लेनी है, लेकिन अगर थर्सडे को ट्रेडिंग हॉलीडे है तो आप वेडनेसडे को ये ट्रेड लेंगे 3:15 पे। अब जैसे आप देख सकते हैं इलेवेंथ ऑफ अप्रैल की हॉलीडे थी, जिसकी वजह से हम टेंथ ऑफ अप्रैल को 3:15 पे ये ट्रेड डिप्लॉय कर रहे हैं। सो टाइम हमारा जो रहेगा वो एग्जैक्टली 3:15 रहेगा। अब जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूं ना, हर हफ्ते आपको जाके यही सेम प्रोसेस फॉलो करना है, बार बार रिपीटेटिव साइकिल पे। सबसे पहले आपको जाके थर्सडे को 3:15 पे, वेल थर्सडे है लेकिन अगर थर्सडे हॉलीडे है तो वो वेडनेसडे है, तो ठीक है वो अंडरस्टूड है। तो 3:15 पे सबसे पहले जाके आपको रिवर्स आयरन फ्लाई डालनी है हर हफ्ते। तो एक बार मैं रिवर्स आयरन फ्लाई डाल देता हूँ। रूल्स के हिसाब से एट द मनी देखिए चल रहा है ये 22,750। इसमें Algo Test में अच्छी बात है, जो एट द मनी चल रहा था वो हल्का सा ब्लूइश ये कर देते हैं। सो इसके हमें बाय करने हैं दो दो लॉट।
जैसा रूल्स में मैंने ऑलरेडी आपको बता ही दिया है, ठीक है। अब उसके बाद आपको तीन तीन स्ट्राइक प्राइस दूर जाके आपको सेल करना है एक एक लॉट। तो एक दो तीन ये हम करेंगे सेल, एंड एक दो तीन ये हम करेंगे सेल। तो तीन स्ट्राइक प्राइस दूर मतलब हो गया 150 150 पॉइंट्स, ठीक है। अब ये देखिए, ये अब ये आपका reverse iron fly बन चुका है। आपका मैक्स प्रॉफिट अनलिमिटेड है, बिकॉज reverse iron fly का यही लॉजिक है कि जब भी मार्केट एक तरफ की मूव कर देगी, या तो मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करे या मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाए, आपको यहाँ पे छप्पड़ फाड़ के पैसा बनने वाला है, बिकॉज अनलिमिटेड यहाँ पे प्रॉफिट है। लॉस आपका फिक्स है नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज। अगर एग्जैक्टली मार्केट 22,800 पे ही क्लोज हो जाती है एक्सपायरी वाले दिन अगले हफ्ते, देन आपको वहां पे नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज का लॉस होने वाला है। अप्रॉक्स मार्जिन आपका देखिए सिर्फ 22,000 है, बट वही मैं आपको बता रहा था कि 30,000 से कम का ही मार्जिन आपका लगने वाला है, बट फिर भी मैं 50,000 का मार्जिन कंसीडर कर रहा हूं for the drawdown phase. Probability of profit आपकी 47% है, ब्रेक इवन आपकी दी हुई है। जो ये ब्रेक इवन है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये पूरी स्ट्रेटजी में। मैं आपको बार बार बता रहा था ना कि हमने जो रूल्स देखे थे reverse iron fly में, आयरन फ्लाई में, कि अगर ब्रेक इवन रेंज 1.4 परसेंटेज से कम है वहां पे आपको reverse iron fly डालना है, एंड अगर ब्रेक इवन रेंज 1.4 परसेंटेज से ज्यादा है कोई भी साइड पे, या तो नीचे की साइड पे या ऊपर की साइड पे, वहां पे आपको आयरन फ्लाई डालनी है। सो अब इस सिचुएशन में हम क्या डालेंगे, मैं आपको फटाफट सिर्फ दो सेकंड देता हूं, फटाफट सोचिए। वेल, आपको यहाँ पे reverse iron fly डालनी है बिकॉज जो ब्रेक इवन रेंज है वो 1.4 परसेंटेज से नीचे है, एक परसेंटेज नीचे की तरफ है एंड एक परसेंटेज ऊपर की तरफ है। इसका सिंपल सा लॉजिक ये है ये स्ट्रेटजी का कि जब भी वो ब्रेक इवन रेंज कम है, यहाँ पे हम इस प्रोबेबिलिटी से ट्रेड कर रहे हैं कि अगर मार्केट एक तरफ की मूव कर जाएगी हमें पैसा बनेगा, लेकिन जब भी वो ब्रेक इवन रेंज ज्यादा है 1.4 परसेंटेज से, वहां पे हम ये प्रोबेबिलिटी लेके चल रहे हैं कि मार्केट साइडवेज रहने वाली है, जिसकी वजह से हमें आयरन फ्लाई में पैसा बनेगा। reverse iron fly में जब भी मार्केट डायरेक्शनल होगी आपको पैसा बनेगा, एंड आयरन फ्लाई में जब भी मार्केट साइडवेज रहेगी पूरा हफ्ता आपको पैसा बनेगा। आपको ये स्ट्रैटेजी में कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करनी। थर्सडे को आप आएंगे 3:15 पे आप ये स्ट्रैटेजी डिप्लॉय करेंगे। अब हम डायरेक्टली इसको अगली एक्सपायरी वाले दिन ही 3:15 पे खोलेंगे एंड उसके पहले हम ये ट्रेड देखेंगे भी नहीं, बिकॉज हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करनी इसमें। अब डायरेक्टली मैं आपको एटीन्थ ऑफ अप्रैल पे लेके चलता हूं। एटीन्थ ऑफ अप्रैल 3:15 पीएम आपका प्रॉफिट कितना है, 13,574 रुपीज। अब देखिए कितना जबरदस्त प्रॉफिट दे रही है strategy, because market continuously fall की है। जैसे मैं बता रहा था, अगर मार्केट एक तरफ की यहाँ पे मूव कर देगी, बहुत जबरदस्त आपको पैसा बनता है। अब यही सेम हफ्ता मैं आपको एक बार आयरन फ्लाई बना के भी दिखाता हूं, तो आपको फुल यहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि क्यों मैं आपको बता रहा हूं कि 1.4 से नीचे है तो आपको iron fly, reverse iron fly डालनी है एंड 1.4 से ऊपर है तो आपको आयरन फ्लाई डालनी है। यही सेम डेट्स को एटीन्थ ऑफ अप्रैल की एक्सपायरी मैं एक बार आयरन फ्लाई डालता हूं। अब आयरन फ्लाई कैसे डालनी है, एट द मनी का आपको सेल करना है एंड जो ब्रेक इवन रेंज आते हैं, अब देखिए ब्रेक इवन रेंज है 22,487 एंड 23,013, तो इसका जो नियरेस्ट स्ट्राइक है वो है 22,500 एंड 23,000। इसको हम कर लेंगे बाई, तो 23,000 ही किया बाई एंड नीचे की तरफ 22,500 ये किया बाई। तो अभी आपका परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुका है, जहां पे मार्केट अगर साइडवेज रहेगी, अगर मार्केट ये ब्रेक इवन रेंज के अंदर रहेगी तो आपको पैसा बनेगा, लेकिन अगर मार्केट एक तरफ की मूव कर जाएगी तो आपको यहाँ पे लॉस होगा। तो इसमें भी हम कोई भी अभी एडजस्टमेंट मैं आपको नहीं दिखा रहा हूं, मैं आपको डायरेक्टली एटीन्थ ऑफ अप्रैल पे ही लेके चलता हूं एंड मैं आपको दिखाता हूं। अब देखिए 315 पे आपको 1870 रुपीज का लॉस हो रहा है। यही सेम स्ट्रेटजी, यही सेम हफ्ता हमने बस थोड़ा सा चेंज किया है अपनी स्ट्रेटजी में। हमने आयरन फ्लाई ना डाल के reverse iron fly डाल दी, जिसकी वजह से जहां हमें 2000 रुपए का लॉस हो रहा था, वही सेम सिचुएशन हमने 13,500 रुपए का प्रॉफिट किया है। अब I hope आपको ये लॉजिक समझ आ रहा होगा कि क्यों हम यहाँ पे ये दोनों स्ट्रेटजी को कंबाइन करके ट्रेड करते हैं। बहुत सारे ऐसे ट्रेडर हैं जो बिना कुछ सोचे समझे हर हफ्ते आयरन फ्लाई डिप्लॉय करते जाते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। आपने ये अब ये वीडियो देख ली है ना, अब मैं आपको एक और सिचुएशन दिखा देता हूं जहां पे हमें आयरन फ्लाई डालनी है, reverse iron fly नहीं डालनी। सो, इसमें यहाँ पे डिप्लॉयमेंट डेट हम लेंगे फर्स्ट ऑफ फरवरी, एक्सपायरी रहेगी एट्थ ऑफ फरवरी की, एंट्री टाइम एग्जैक्टली 3:15। मैं वापस बता रहा हूं कि ये मैं सिर्फ दो सिचुएशन पिक करके आपको दिखा रहा हूं, लेकिन अगले पार्ट में हम पूरे 5 महीने देखने वाले हैं। सो, अब यहाँ पे वापस से 3:15 पे हम आ चुके हैं थर्सडे को। सेम आपको चीज करनी है, सबसे पहले आपको reverse iron fly डालनी है। एट द मनी की हम यहाँ पे दो दो लॉट बाय कर लेंगे सबसे पहले, एंड उसके बाद 3 स्ट्राइक प्राइस दूर जाके हम इसको सेल कर देंगे एक एक लॉट। अब आप देखिए ब्रेक इवन रेंज आपकी है 1.3 percentage on down side and 1.5 percentage on upside. तो नीचे की तरफ तो ठीक है 1.3 है, इट इज फाइन, बट ऊपर की तरफ 1.5 है, 1.4 से ज्यादा है। एंड रूल्स के हिसाब से अगर 1.4 से ज्यादा है हम यहाँ पे आयरन फ्लाई डालेंगे। अब यही सेम सिचुएशन अगर हम इसको reverse iron fly डालते एंड अगर मैं आपको डायरेक्टली एट्थ ऑफ फरवरी पे लेके चलता हूं, देखिए 10,800 रुपीज का आपको लॉस हुआ है यहाँ पे, बिकॉज मार्केट उसी लेवल पे क्लोज हो गई। अब आई होप आपको ये चीजें समझ आ रही होंगी एंड आप हर चीज यहाँ पे कनेक्ट कर पा रहे होंगे कि क्यों हम बता रहे हैं कि किस सिचुएशन में आपको आयरन फ्लाई डालनी है, किस सिचुएशन में आपको reverse iron fly डालनी है। अब यही सेम सिचुएशन में अगर हम यहाँ पे आयरन फ्लाई डालते, बिकॉज हमने तो देखा ही है ना कि जो ब्रेक इवन है वो 1.4 से ज्यादा है, 1.5 की वो दिखा रहा था, इसी वजह से हम ये अब ट्रेड में पूरी डिलीट कर दूंगा एंड बिकॉज इस हफ्ते हम यहाँ पे आयरन फ्लाई डिप्लॉय करेंगे, जिसमें एट द मनी का कॉल एंड पुट ऑप्शन में सेल करूंगा एक एक लॉट एंड ब्रेक इवन को मैं बाय कर लूंगा, जो है 21,350 एंड 2250। सो 22,050 एंड नीचे की तरफ 21,350। सो ये परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुकी है एंड इसमें अब मैं आपको वापस डायरेक्टली एट्थ ऑफ फरवरी पे ही लेके चलता हूं।
अब देखिए आपको 5474 रुपीस का प्रॉफिट है। जिस हफ्ते में रिवर्स आयरन फ्लाई ने आपको लगभग 11000 का लॉस दिया था, वही सेम हफ्ता आपको आयरन फ्लाई साढ़े पांच हजार रुपए का प्रॉफिट बना के दे रहा है। बस हमने इसमें छोटा सा लॉजिक यूज किया है कि 1.4 परसेंटेज हमारी बैकबोन है, उसके जैसे ही ऊपर जाता है ब्रेक इवन, हम वहां पे आयरन फ्लाई डाल देंगे। एंड छोटा सा ट्वीक करके हमने कितना ज्यादा यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट कर दिया, बिकॉज अगर यही हफ्ता आप रिवर्स आयरन फ्लाई ट्रेड करते हैं आपको 11000 का लॉस था, लेकिन अगर आप आयरन फ्लाई ट्रेड करते हैं आपको साढ़े पांच हजार का यहाँ पे प्रॉफिट है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे 16,500 रुपीज का फायदा हो गया। यही सेम स्ट्रेटजी मैंने बैंक निफ्टी में भी बताई है। बैंक निफ्टी जबरदस्त प्रॉफिट बना के दे रही है एंड ओवरऑल उसका एनुअली जो रिटर्न्स है वो काफी ज्यादा अच्छा है। ये चीज अब हम निफ्टी में भी देखेंगे कि एनुअली कितना रिटर्न्स बना के दे रही है एंड उसमें क्या-क्या हम ट्वीक्स कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ ऐसा शो करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं कि ये होली ग्रेल स्ट्रेटजी है एंड हर हफ्ते आपको अच्छा पैसा बना के देगी। ऐसा भी हो सकता है कि ब्रेक इवन रेंज 1.4 से कम है फिर भी आपको रिवर्स आयरन फ्लाई में लॉस हो जाए एंड ब्रेक इवन रेंज 1.4 परसेंटेज से ज्यादा है, आप वहां पे आयरन फ्लाई डिप्लॉय करें एंड वहां पे भी आपको लॉस हो जाए। पॉसिबिलिटी है, बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, लेकिन प्रोबेबिलिटी उस चीज की कम है एंड हम उसी चीज में ट्रेड करेंगे ना जिसमें हमारी जीतने की ज्यादा प्रोबेबिलिटी हो। एंड आप ये खुद देखेंगे कि कितना जबरदस्त मैजिकल आपको रिटर्न्स बना के देती है स्ट्रेटजी। सो यही था पार्ट वन के बारे में। गाइज अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए जहां पे मैं जनवरी से लेकर मई तक का पूरा लाइव बैक टेस्ट करूं, हम कोई भी हफ्ता स्किप नहीं करेंगे, देन मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप पार्ट टू जरूर लिखना एंड, एंड फिर मुझे भी समझ आ जाएगा कि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो ऐसी वीडियोस उनको चाहिए ताकि हम और ऐसी वीडियोस पे काम करते रहेंगे। एंड ये स्ट्रेटजी के बारे में आपको कोई भी डाउट है आप वापस से वीडियो देख लीजिए, बहुत ज्यादा सिंपल है, आई एम श्योर आपको समझ आ ही जाएगी। और उसके साथ साथ अगर आपके पास कोई ऐसी स्ट्रेटजी जो आप चाहते हैं जिसकी हम प्रॉपर वीडियो बनाएं, उसको बैक टेस्ट करें, देन आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मुझे वो स्ट्रेटजी सेंड कर सकते हैं, उसको भी मैं देखूंगा। अगर मुझे लगता है कि it is worth discussing then definitely उसकी भी वीडियो बनाई जाएगी। So that's it for today. Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.